Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं Sophos XG firewall version 18 में हम कैसे port forwarding करते हैं। इसमें दो प्रकार से port forwarding होती है, ऑप्शन वन एंड ऑप्शन टू। तो जो मैं ऑप्शन वन है आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं और ऑप्शन टू मैं नेक्स्ट वीडियो जब अपलोड करूंगा तो उसमें आप लोग को बताऊंगा। तो और दूसरा एक चीज़ मैं आप लोग से ये भी कहना चाहता हूँ गाइज, मैंने sophos के रिलेटेड सारे वीडियो मैंने अपलोड कर दिए हैं। आप अगर सारे वीडियो देख के एक प्रॉपर तरीके से इंटरप्राइज तरीके से आप firewall कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं इस यूट्यूब चैनल वीडियो को। तो सबसे पहले आपको अपने firewall में लॉगिन करना गाइज। लॉगिन करने के बाद आपको रूल्स एंड पॉलिसीज़ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रूल्स एंड पॉलिसीज़ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो ऑप्शंस मिलेंगे firewall rules, NAT rule, S S L and T L S. पहले वाले वर्जन में बहुत सारे डिफरेंसेस थे, अब वो सारे कुछ चेंजेस हो चुके गाइस, ठीक है। तो उसके बाद आपको आप यहाँ पे ऐड firewall रूल का ऑप्शन आपको आएगा, आप इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ऐड firewall रूल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे सर्वर एक्सेस डीनेट रूल आपको दिखेगा। अब सर्वर एक्सेस डीनेट रूल के ऊपर क्लिक करेंगे आप गाइस, जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिलेक्ट होस्ट IP, अगर आप पहले से IP क्रिएट किए तो यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा, अगर आपने नहीं क्रिएट किया है तो क्रिएट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है, इंटरनल सर्वर IP एड्रेस, मतलब यहाँ पे आपसे वो ऑप्शन पूछ रहा है गाइस कि आपको कौन से सर्वर को port forwarding करना है, उसका लोकल IP एड्रेस क्या है। तो मेरे लोकल सर्वर का IP एड्रेस है one seven two dot one six dot one six dot thirty two, मेरे इस सर्वर का IP एड्रेस। अब इस सर्वर का IP एड्रेस का नाम क्या आप रखना चाहते हैं, तो मैं इसको रख देता हूं guys, sorry guys sorry, web server. मैंने यहाँ पे लोकल सर्वर का IP एड्रेस, यहाँ पे आप क्लियर देख रहे हैं इंटरनल सर्वर IP एड्रेस, यहाँ पे मैंने लोकल सर्वर का IP एड्रेस दिया, इसका नाम मैंने वेब सर्वर रख दिया। अब हमको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ से नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से पूछ रहा है कि कौन से पब्लिक IP से इसको port forwarding करना है, पब्लिक IP एड्रेस। तो आप यहाँ से मेरे पास अभी public IP address port B है तो port बी को मैं सिलेक्ट कर लूंगा और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, फिर आपको नेक्स्ट कर देना है। अब जैसे ही नेक्स्ट करेंगे गाइस, अब यहाँ पे पूछ रहा है user can access the selected service on the internet internal server. अब इस यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको उस सर्वर में कौन सी service देनी है जो बाहर से लोग एक्सेस करेंगे। तो अभी मैं ज़्यादा कुछ नहीं, मैं एच टी टी पी एस रख देता हूँ गाइस इसमें और पिंग रख देता हूँ। अब यहाँ पे आपको अपने अपने तरीके से कि आपको कोई port forwarding करना है तो port नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे किसी भी डिवाइस का। तो मैंने दो चीज़ का रख दिया, पिंग और एच टी टी पी एस। अब आपको गाइस क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करते ही अब यहाँ से गाइस आप समझिएगा, यहाँ से पूछ रहा है external source network and devices.
User can access the internet internal server from the selected source network and devices. यहाँ पे गाइस हमेशा आपका एनी रहेगा, क्योंकि हमको खुद नहीं पता कि बाहर से कौन एक्सेस करेगा, कहाँ से करेगा, तो आपको यहाँ पे एनी रखना पड़ेगा, मतलब कोई भी जिसके पास user name password authorise person होगा वो एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पे एनी रहेगा और आपको जस्ट नेक्स्ट कर देना है। अब जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे, मैं आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके बताना चाहूँगा, नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको इंटरनल सर्वर एक्सेस इंटरनेट, यहाँ पे लोकल सर्वर का नेम और होस्ट नेम दे दिया, यहाँ पे public IP, public IP port number दे दिया और मैं नीचे आऊँगा। अब यहाँ से हमने सर्विसेज किया है, वो यहाँ पे H T T P S ping, आप यहाँ पे कोई भी port नंबर भी डाल सकते हैं जो आपको port forwarding करना है। और यहाँ पे क्रिएटिंग बता डी नेट रूल क्रिएट हो रहा है, यहाँ पे ये सारा डिटेल्स दिया हुआ है। अब हम और स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आएंगे गाइज। अब हमको यहाँ पे क्या करना है, सेव एंड फिनिश। जैसे हम सेव एंड फिनिश पे मैं क्लिक करूंगा, ये रूल हमारा क्रिएट हो जाएगा। गाइस बस इतना ही करना होता है वर्जन 18 में port forwarding डी नेट, और इसके अलावा कुछ नहीं है। आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम होगी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट और मैसेज का 100% गाइस रिप्लाई करूंगा। अब देख सकते हैं आप कि यहाँ पे मेरा DNet rule web server create हो चुका है। मैं आपको एक बार इसको ओपन करके दिखाना चाहूँगा। अब देख लिया, हमने, हमने अभी ये डीनेट वेब सर्वर रूल बनाया हुआ था, ये प्रॉपर हमारा आ गया है, एक्सेप्ट भी है हमारा है, लॉग वैन टू एनी। अब मैं आपको प्रॉपर तरीके से दिखाना चाहूँगा दोस्तों, देख लीजिए हमने port बी, port बी रखा था, एच टी टी पी एस और पिंग ट्रैफिक रखा था, लैंड डेस्टिनेशन port बी हमारा वैन, और हमने मैच यूजर कुछ नहीं और सिलेक्ट किया, सेव हो गया। तो गाइज इतना ही आपको भी करना है, और इसमें कहीं भी कोई प्रॉब्लम होती है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट और मैसेज की 100% रिप्लाई दूंगा दोस्तों। सो दोस्तों प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।